The internet is full of bro science, fake knowledge, half information, or propaganda. Your quest of reliable, authentic health information ends here. So subscribe this channel and hit the bell icon, and you never have to go anywhere else ever again.
So psychosomatic disease हमने आपको बताया है। साइकोसोमैटिक मतलब इंसान को कोई एक लक्षण है और पूरी जिंदगी उसने अपने उस लक्षण के ऊपर लगा दी, पूरा ध्यान उसमें लगा दिया, काम धंधे छोड़ के, मुझे यहाँ दर्द है तो क्यों है, ये हार्ट अटैक होगा, ये कैंसर होगा, ये वो होगा, उसकी पूरी जिंदगी उसके इर्द गिर्द घूमने लग गई और वो उसका ओवर थिंकिंग उसको बहुत सारी बीमारियां कर देती है। Now here that is called psychosomatic disorder, यानी ये एक सोमैटिक ऐसा पेन, ऐसी दिक्कत, ऐसी कोई लक्षण, कोई सांस फूल रहा है, कोई सांस दुख रहा है, वो आपके सर पे चढ़ के नाच रहा है, आपको साइकोलॉजिकली उसके पीछे पागल कर रहा है, ठीक है। ये नाटक नहीं कर रहा, ये पेशेंट नाटक नहीं कर रहा। साइकोसोमैटिक डिसऑर्डर वाला जो पेशेंट है, जो सोमैटिक, uh, सिम्टम्स है, वो नाटक नहीं कर रहा। लेकिन ऐसे भी पेशेंट होते हैं जो नाटक करते हैं, जिसको कहते हैं कि, <clears throat> कि पेशेंट जो आएगा बेहोश आएगा, पेशेंट आएगा बेहोश, और जो, अ, या तो पैरालिसिस है, मुझे कुछ दिख नहीं रहा, या, अ, हाथ नहीं हिल रहे, बिल्कुल बेहोश है, सुन नहीं रहा, लेकिन वो एक्चुअली में नहीं है, वो कन्वर्जन डिसऑर्डर, वो मेंटल डिजीज हो गई उनकी कि वो जानबूझ के ऐसे कर रहे हैं, जो कि वो सारे टेस्ट नॉर्मल है, it can not be explain by any other condition, सब कुछ कर लिया, सब कुछ नॉर्मल, पेशेंट उठ ही नहीं रहा बस, right. It's a psychological conflict. कई बार ये होता है, ये एक मेंटल इलनेस भी होता है, नाटक भी होता है। इसको क्या बोलते हैं, थोड़ा एक्सट्रीम लेवल का नाटक हो गया, एक्सट्रीम लेवल का, एक्सट्रीम लेवल मतलब इसको बोलते हैं functional neurological symptom disorder, hysterical neurosis. Hysterical neurosis. Now what is this? इसके भी लेवल है। कुछ लोग सिर्फ नाटक कर रहे हैं, थोड़ा सा यहाँ दबाओ, थोड़ा सा नाक बंद करो, अपने आप मुंह खुल जाता है, थोड़ा सा उनको कुछ, कुछ पेनफुल स्टिमुलस दो, अपने आप जो जाग जाते हैं, वो वाला अलग हो गया, वो तो घर पे सब लोग नाटक करते हैं, कई लोग नाटक करते हैं। यहाँ पे थोड़ा एक्सट्रीम लेवल का नाटक है। Means <clears throat> this is a conversion disorder. Your stress in the body is converted into a physical symptom, right? By use, by your, by your mind, right? वहां पर इसमें फर्क समझ, सोमैटिक डिसऑर्डर मतलब फिजिकल सिम्टम दिमाग में चढ़ गया और क्या हो रहा है, क्या हो रहा है। यहाँ पर कोई स्ट्रेस आया है, घर में झगड़ा हुआ और आप बेहोश, समथिंग, पेशेंट बेहोश, समथिंग लाइक that, या कोई दिक्कत हो गई, तो this kind of symptom क्या होगा, एकदम स्ट्रेसफुल एक्सपीरियंस के बाद आएगा। और उसमें क्या क्या आएगा, या तो कोई मेंटल इलनेस, उल्टी सीधी बातें करने लगी, या फिर डिसोसिएटिव डिसऑर्डर, रियलिटी है अलग, कोई और ही पर्पस, मुझे ना, मुझे वहां जा रहा है, मुझे ये कर रहा है, मुझे वो जाना है, पर्सनालिटी चेंज लग रहा है, पर्सनालिटी डिसऑर्डर दिखने लग गया। जिनको ये होता है कन्वर्शन डिसऑर्डर बोलते हैं इसको। They are, um, यह यहां पर ये एक्सट्रीम लेवल होगा, ये झूठ नहीं बोल रहे, एक होगा नाटक, जिन्होंने कहा इसके लेवल है, अगर इस लेवल तक पहुंच गया है तो ये उस लेवल, ये, ये उसके ऊपर की बात है। यहां पर क्या हो रहा है, ये दिमाग के अंदर ऑल्टरनेट कन्वर्सन हो रहा है, ये are not making up the symptoms in order to obtain shelter, right. Malingering patient नहीं है ये, मगर these are not in, these are not exactly, uh, <clears throat> they are not uh, intentionally trying to lie, लेकिन they are lying, their mind is lying, right. वो खुद माइंड नाटक कर रहा है, वो खुद नाटक नहीं कर रहे, right. So that they are not intentionally trying to injure themselves also, अपने आप को हार्म करने की कोशिश नहीं कर रहे, ना ही वो अपने सिम्टम्स के लिए, लेकिन उनका जो माइंड है वो सिम्टम पैदा कर दे रहा है जिसका कोई लेना देना नहीं। इसको बोलते हैं Conversion Disorder, ठीक है। इसलिए हमने कहा नाटक कर रहे हैं, नाटक कौन कर रहा है? दिमाग, दिमाग, पेशेंट का दिमाग ही कर रहा है। बट then <clears throat> इस कंडीशन में जिसको हम बोलते हैं ना कि एक फिजिकल सिम्टम जो आता है, फिर फॉर एग्जाम्पल जो एक वायलेंट वायलेंस अगर किसी फीमेल के साथ हुई हो, वो गुस्सा है उससे, इंस्टेड ऑफ that गुस्सा निकालना, उसका फिजिकल सिम्टम जो है उसके हाथ में आ गया, उसका हाथ दर्द हो रहा है, राइट। हम बोलते हैं ना आप इसका हाथ दर्द होने लग गया, बहुत जोरदार हाथ दर्द होने लग गया। Now this is something called as Conversion Disorder. उसको है गुस्सा, लेकिन वो गुस्सा नहीं निकाल रही है, तो उसके हाथ दुखने लग गए बहुत जोरदार। तो this is the Conversion Disorder. वो जानबूझ के हाथ नहीं दुखा रही, मेरा हाथ दुख रहा है, मेरा हाथ दुख रहा है, वो नाटक नहीं, but then that is that, ठीक है। So this is how Conversion Disorder is. इसमें क्या क्या हो सकता है, किसी को ब्लाइंडनेस हो सकती है, किसी को नमनेस हो सकती है, किसी को पैरालिसिस हो सकता है, किसी को इनेबिलिटी टू स्पीक। नाउ इसका छोटा वर्जन जो मैंने इसका जैसे जो एक वो बताया था, एग्जैक्टली सिर्फ पेशेंट नाटक कर रहा है, थोड़ा सा दबाओ तो, तो जाग जाए, वो मेलिंगरिंग पेशेंट है, तब पेशेंट को होश है, उसको पता है सब कुछ क्या हो रहा है, आसपास क्या हो रहा है, वो सिर्फ नाटक है, राइट। यहां पर नाटक का एक थर्ड लेवल हो गया, एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लेवल हो गया, यानी दिमाग इतना खतरनाक हो गया है कि वो पैदा कर दे रहा है symptom. So this is called as Conversion Disorder, right. Why we say कि ये कोई एक डिजीज नहीं हुई, ये कोई ऐसी बीमारी नहीं है जिसको हमने वहां से ठीक करनी है, ये कन्वर्शन है, स्ट्रेस हटेगा वो हटाएगा, हट जाएगा, ठीक है, that kind of a thing. तो इसमें क्या है, again the symptoms will begin suddenly, psychosomatic psychological problem होगा अगर वहां पर हिस्ट्री होगी, साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम की हिस्ट्री होगी, और जैसे जैसे साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम आपका जैसे सिम्टम आएगा वैसे साइकोलॉजिकल प्रॉब्लम खत्म, झगड़ा हो रहा था सिम्टम आ गया झगड़ा खत्म, राइट। या फिर कोई ना कोई इस प्रकार की हिस्ट्री आपको मिलेगी। इसमें फिजिकल एग्जामिनेशन होता है फिजिकल प्रॉब्लम ढूंढने के लिए, लेकिन नहीं मिलता। अगेन इसका भी इलाज वही है, the therapy is talk therapy, right. कई बार बिहेवियरल थेरेपी की जरूरत पड़ती है, cognitive behaviour, but ultimately psychotherapy, talk therapy, stress management training, यही चीज की जाती है इसके साथ, ताकि आप अपने स्ट्रेस को रिड्यूस कर सके, मैनेज कर सके। इसमें जो भी पार्ट अफेक्ट हो रहा है, मान लो आपके यहाँ पेन हो रहा है, उस पेन का उसका फिजिको, फिजिकल थेरेपी, फिजियोथेरेपी या ऑक्यूपेशनल थेरेपी कराया जाता है ताकि वो जल्दी चला जाए। कई लोगों के सिम्टम्स आगे तक ज़्यादा देर तक रहते हैं, जब तक वो स्ट्रेस नहीं खत्म होगा वो नहीं जाएगा, समथिंग लाइक this. जब, जब किसी का हाथ पैरालाइज हो गया, आर्म काम ही नहीं कर रहा है, राइट, अब वो क्या करेंगे, उसकी एक्सरसाइज कराओ, एक्सरसाइज कराओ ताकि उसमें ताकत वापस आ जाए, आ जाएगी। Because it's not exactly कोई नर्व दबी है, कुछ हो रहा है, वो कुछ नहीं है, it's a psychological issue, it's a conversion disorder. आपका stress has been converted to a physical symptom, ऐसा हो रहा है, राइट। <clears throat> अच्छी चीज है, सिम्टम्स जो है कुछ दिनों में ही ठीक हो जाते हैं, ज्यादा से ज्यादा कुछ हफ्ते, और अचानक ठीक हो सकते हैं, अचानक ठीक हो सकते हैं, तुरंत खट से ठीक हो गए, राइट। और ये सिम्टम्स कोई लाइफ थ्रेटनिंग नहीं होंगे, मगर सिम्टम्स का कॉम्प्लिकेशन लाइफ थ्रेटनिंग हो सकता है। कॉम्प्लिकेशन का मतलब क्या, जैसे अगर मान लीजिए कोई, कोई पर्सन ढीला हो जाए और पीछे गिर जाए, चोट लग जाए, सर पे चोट लग जाए, कॉम्प्लिकेशन हो गया। किसी ने मान लो आप, आप अगर कोई बेहोश हो रहा है, आपने पानी पिला दिया और सांस की नली में चले गया, कॉम्प्लिकेशन हो गया। Some और the other complication can happen like this. So या फिर <clears throat> कई बार ऐसे में पेशेंट अपना ख्याल ही नहीं रख पाता, सेकेंडरी इन्फेक्शन हो जाता है। सो, इस चीज को जो बोलते हैं ना, एक होता है हिस्टेरिया। हिस्टेरिया मतलब नाटक करना, एक्चुअल मेलिंग्रीन, प्योर नाटक। इंसान को होश है, प्योर नाटक हो रहा है, उसको होश है, उसको पता है वो क्या कर रहा है। एक होता है हिस्टेरिकल न्यूरोसिस, ये है वो बीमारी, ये नाटक का बहुत ज्यादा खतरनाक डिजीज वर्जन है, हिस्टेरिकल न्यूरोसिस। अब समझ रहे हैं डिफरेंस। एक हमने आपको बता दिया somatic disease, somatic symptom, psychosomatic मतलब आपको कहीं पे पहले पेन शुरू हुआ, फिर दिमाग उसके पीछे घुस गया, ये पेन कैंसर है, ये पेन हार्ट अटैक है, और हजारों डॉक्टरों को दिखा दिया, हजारों टाइम देख लिया, और काम धंधे छोड़ के बैठ गए, मेरा ये ठीक करो, मेरा ठीक ही नहीं हो रहा। वो चालू हुआ है सिम्टम से, फिर दिमाग पे चढ़ा है, वो साइकोसोमैटिक डिसऑर्डर है, ठीक है, वो साइकोसोमैटिक डिसऑर्डर है, वो सोमैटिक सिम्टम डिजीज है। यहां पर <clears throat> Conversion Disorder स्ट्रेस से शुरू हुआ है, झगड़ा हुआ, आ, कोई, कोई खतरनाक चीज देख ली, कोई, कोई मर्डर, कोई ऐसी, कोई रेप, कोई वायलेंस ऐसा बड़ा हो गया जो आपने एक्सप्रेस नहीं किया, कोई डेथ होगी किसी की जो आपने एक्सप्रेस नहीं किया, आपके दिमाग ने उसको कहीं पे एक सिम्टम बना दिया, वो पेन बना दिया, किसी का वीक हो गया, वीकनेस हो गई, ब्लाइंडनेस आ गई, समथिंग लाइक that, ये Conversion Disorder हो गया, राइट। और एक होता है प्योर नाटक। प्योर नाटक में जो छोटा लेवल पे, मतलब यह है जब झगड़ा होता है तो हाँ मेरे सास पूरा मेरे को ले जाओ, मेरे को ले जाओ, और बेहोश, फिर दबाया, हाँ उठ गए, Something like that. So ये तीन चीज़ों का डिफरेंशिएट हमें करना पड़ता है एज अ doctor कि भाई ये कौन सा है, ये कौन सा है, वो कौन सा है। और फिर <clears throat> अगर तो बातचीत सिंपल बातचीत में काम हो जाता तो ठीक है, वरना फिर साइकाइट्रिस्ट साइकोलॉजिस्ट के पास जाना पड़ता है। साइकोलॉजिस्ट साइकाइट्रिस्ट आपका प्रॉपर डायग्नोसिस करते हैं। टॉक थेरेपी की ज़रूरत पड़े, साइको साइकोथेरेपी की ज़रूरत पड़े, कॉग्निटिव बिहेवियर थेरेपी की ज़रूरत पड़े, एंटी डिप्रेसेंट की ज़रूरत पड़े, मूड स्टेबलाइजर की ज़रूरत पड़े, नींद की गोली की ज़रूरत पड़े, जिसकी भी ज़रूरत पड़े, केस टू केस बेसिस पे वो दी जाती है। मेरे हिसाब से आपको खुद को इसको प्रिवेंट करने की कोशिश करनी चाहिए, एक हेल्दी लाइफस्टाइल जीना चाहिए। मेरा जो सबसे बड़ा एक एम होगा, आपको एडवाइस होगी कि अपने दिमाग में जो घुस रहा है, अपने आसपास जो चल रहा है, उसमें नेगेटिविटी ढूंढो, उसमें नेगेटिव चीज़ ढूंढो और नेगेटिव चीज़ को अपने लाइफ से हटाओ। नेगेटिव चीज़ को अपने लाइफ से हटाओगे, नेगेटिव थिंकिंग को हटाओगे, नेगेटिव बातों को नहीं सुनोगे, उतना बेहतर रहोगे। ठीक है, thank you so much, stay connected, stay healthy, please share the video.